जो लोग ये कहते हैं कि सिरफ किताबों में 14 घंटे घुसे रोग को करीकुलर एक्टिविटीज का या स्पोर्ट का कोई फायदा ही नहीं है तो उन लोगों से भाया ये ख़िये मेरी जिंदगी है मैं अपने अब देख लूँगा फायदा है के नहीं है वो कहकर नहीं बूलना उन्हें बुरा लगेगा अपनी हर्कदों से बोलना है you don't stop your co-curricular activities you don't stop your sports हाँ वो चीज आपकी पढ़ाई पर असर नहीं करनी चाहिए पर अगर आपकी पढ़ाई पर वो चीज असर नहीं कर दी तो साथ में पढ़ाई के वो भी बहुत important है उससे क्या फायदा है उससे आपका self-confidence, the way of speaking, your body language, सारी चीज़े इंहांस होती है मेरे accordingly पढ़ाई के साथ साथ आपकी co-curricular activities और sports बाकी सारी चीज़ें भी उतनी ही important है जितनी आपकी education सिरफ आपकी पढ़ाई पर फरक ना पड़े